मतुरा के थाना कोतवाली इलाके के स्वामी घाट के पास रिष्टों को कलंकित करने वाली एक संसनी खेजवारदात सामने आई है जहां भांजे ने अपनी मामा की गोली मार कर हत्या कर दी और घटना को अंजाम दे कर मोके से फरार हो गया घटना की सूचना मिलते ही पुलिस मोके पर पहुचकर चानबीन में जुट गई पुलिस ने युवक के शब को अपने कबजे मिलेकर हत्यारे की तलाज शुरू कर दी है कोतवाली इलाके के स्वामी घाट के पास भांजे सतीश ने अपने ही मामा रामू की गोली मार कर हत्या क कर दी हत्या का कार नहीं हो सका है इस घटना के बाद में तक के परिजन घटना स्थर पर पहुच गए सूचना मिलते ही पुलिस भी मोके पर पहुचकर चानबीन में जुट गई है हत्यारे भांजे की तलाज की जा रही है एसपी सिटी और शोक कुमार मीना का कहना है कि भांजे ने सतीश ने अपने ही मामा रामू पराशर की गोली मार कर हत्या कर दी है पुलिस मामने की जाच में जुटी हुई है उनका कहना है कि अभी तक परिवार के और से कोई शिकायत प्राप्त नहीं हुई है तहरीर प्राप्त होते ही मामना दर्च किया जाएगा हत्यारे भांजे की तलाश की जा रही है मौथुरा से समद आता जाहिद सेद के रिपाउट वादि अब कोई मामने की गाए ह करि आप कोई महालम लीजी साविव इन उसका रहा था क्यूंガ कोई अंड़म होगा वे ये साइल अब सब्लय जागडवा थे कई घुणा मुड़ा अब तो पहता कि I Shoko क्या मामला रहा है यह आज करीड चार वजे यूपी 112 के द्वारा सुचना मिली थी कि स्वामी घाट के पास में गोली चली तुरंत मुख्य पर पुलिस आई और यहां पर देखा और बात की तो यहां पर राम पराशर है यह की पाली कड़े रहने वाले हैं उनी की हत्या गोली मारकत उनका जो भांजा आया शतीस तिवारी इसके दवारा कर दी गई है कर दी गई थी मोटे पर आकर जब देखा गया तो यहां पर एससल को बलाया गया है और जितने भी संपल से उलिये गया है काती साथ बेट गोडी उसको पीएमी के लिए मोटसरी बिजवाया गया है और अभी तक कोई तरहीर प्राप नहीं हुई है जैसे ही घरवालों के तरह से तरहीर लिलेगी इसके अधाब पर ही आगे कावर्टी जाएगी और यह जो घर है इसने भांजे दवारा मामा को मारा आगे इनके बीजना आगे इनोंने साथ में बेट के दारूल की है और इसके अधाब की आगे अधाब है उसके वाद को लेकर इनको गोडिमारी है अभी तरह प्राइमीरिय ने भास हाए जैबी तरहीर बैंक्वेट लाए है इंक्रेडिबल मारच पलेस राजगराना और सब्सक्राइब करने के लिए बेल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइब शेर और सब्सक्राइब करें घंडे वाल